डॉक्टर से आ, सवाल की आ, सीरीज़ में हम आज एक सवाल ले रहे हैं जो बहुत सारे टाइम से लोग बार बार पूछ रहे थे और कुछ पेशेंट हैं मेरी तो उनका बार बार ये सवाल रहता है और मैं इसको टाल रहा था, लेकिन आज मैंने डिसाइड किया कि मैं आप सबको ये बात बताऊँ और सबके साथ शेयर करूँ और उसका सॉल्यूशन भी मैं आपको दूँ। तो आज सवाल ये है कि लोग सेक्स वर्कर के पास क्यों जाते हैं। लगातार एक पेशेंट हैं जो मेरे से पूछती रहती हैं और उन्होंने COUNSELING के दौरान ये बात बहुत एम्फेसाइज़ करके बार बार पूछी कि सब कुछ ठीक है और मतलब अच्छे से हम सेक्सुअली एक्टिव हैं, सेक्स करते हैं, मैं बहुत टाइम देती हूँ, मैं बहुत सुंदर हूँ, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने कही, आ, लेकिन फिर भी मेरे हस्बैंड सेक्स वर्कर के पास क्यों जाते हैं? तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है और ये हमारे समाज में बहुत सारे लोग इस बात को समझते भी हैं, जानते भी हैं, लेकिन बात नहीं करते। और बहुत सारे लोगों के साथ ये समस्या उस तरह से होगी क्योंकि लोग उसको डील नहीं करना चाहते कि आखिर क्या लोग सेक्स वर्कर के पास सेक्स के लिए जाते हैं? आ, ऐसा नहीं है बिल्कुल। मतलब सेक्स वर्कर के पास जाने के पीछे लोगों के अलग अलग कारण हो सकते हैं। ऑफ कोर्स sexual नीड एक कारण हो सकती है कि लोग सेक्स के लिए उधर जाते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा नहीं है, कुछ दूसरे कारण भी हो सकते हैं। जैसे इस केस में ऐसा है कि एक इंसान ने जब हमने बात की तो उसने जब हमें एक एक चीज़ बताई तो उसने बोला कि भाई मुझे जहाँ तक सेक्स की बात है तो मैं खुद मैस्टरबेट कर लेता हूँ या मतलब नाइट फॉल हो जाता है, डिस्चार्ज हो जाता था पहले, अभी मैं एक sexual लाइफ में हूँ, मतलब अपनी वाइफ के साथ हूँ, उसके साथ मैं सेक्स कर लेता हूँ, तो सेक्स वाला पार्ट नहीं है मेरे साथ। तो हम उन, हमने पूछने की कोशिश की, समझने की कोशिश की, तो फिर भाई ऐसा कौन सा पार्ट है? तो उन्होंने बोला कि भाई एक अलग तरीके का एक रिलीफ मुझे एक इमोशनल एक अटैचमेंट मिलता है, कुछ अच्छे से मैं रिलैक्सिंग महसूस करता हूँ, कुछ चीज़ें हैं, कुछ बातें हैं जो मैं उस लेडी, प्रोफेशनल लेडी के साथ अच्छे से कर लेता हूँ। मुझे ये ख़तरा नहीं रहता है कि मुझे कोई जज करेगा, मुझे ये ख़तरा नहीं रहता है कि मैं परफॉर्म कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, मुझे ये भी ख़तरा नहीं रहता है कि आगे कोई क्या सोचेगा, पीछे क्या क्या सोचेगा। तो आखिर इसके पीछे क्या रीज़न है? आ, देखो, बहुत सारे लोगों को आ, मतलब एक अलग तरीके का एक इन्वायरमेंट चाहिए, उन्हें एक अलग तरीके की फीलिंग चाहिए। आ, बहुत सारे सेक्स वर्कर्स आजकल देखा है आपने कि या सुना भी होगा कि रिलैक्स करती हैं, चिल करती हैं या मसाज करती हैं या हगिंग, टचिंग, किसिंग, स्मूचिंग देती हैं, या फिर वो इसको दूसरे शब्दों में कहें तो एक एक्टिव सेक्स पार्टनर की तरह रिएक्ट करती है एक प्रोफेशनल जो फीमेल होती है, जो कि आ, मतलब वाइफ नहीं कर सकती या फिर आपकी गर्लफ्रेंड नहीं कर सकती। ये एक बुनियादी अंतर होता है। तो मैं इसको दूसरी तरीके से देखता हूँ कि दो लोगों के बीच रिलेशनशिप में कंटेंट होने बहुत ज़रूरी हैं, बात करना बहुत ज़रूरी है, फोर प्ले बहुत ज़रूरी है, टाइम गुजारना बहुत ज़रूरी है और चीज़ों के साथ कनेक्ट करके रहना बहुत ज़रूरी है। देखो, यदि आपके रिश्ते में ये सब चीज़ें धीरे धीरे ख़त्म हो रही हैं, डिस्टेंस पे जा रही हैं, तो फिर आप ये बात समझ लीजिए कि एक इंसान, वो औरत हो या आदमी हो, यदि वो स्ट्रेन में है, यदि वो प्रेशर में है, यदि वो एंजाइटी में है या फिर उसके साथ कुछ और प्रेशर है किसी के कारण, तो वो उसको किसी ना किसी तरीके से ज़रूर रिलीज़ करेगा, वो आदमी हो या फिर औरत हो। अब उसके कई बार आपने आस्पेक्ट देखते हैं कि समाज में इंसान कुछ नशा करने लग जाता है, कुछ नशे का सहारा ले लेता है। अब जहाँ तक बात है एक चेंज की और सेक्स की और सडेशन की, इन दोनों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। ये दोनों ही चीज़ हमारे हार्मोनल लेवल पे सेरोटोनिन और डोपामाइन जो हार्मोन्स हैं उसके लेवल में कहीं ना कहीं परिवर्तन पैदा करती हैं और वो चेंज ही कहीं ना कहीं इंसान को रिलैक्स करता है, सूद करता है और उसको एक नयापन लगता है। हर इंसान कुछ ना कुछ नया, कुछ ना कुछ चेंज ढूंढ रहा होता है और वही उसकी साइकी उसे सेक्स वर्कर के पास ले जाती है। तो यदि इस चीज़ को रोकना है तो आप पहले तो बैठ के बात करिए, डिस्कस करिए और जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं उनको आप अपने आप से पूछिए। कुछ कारण आपके साथ भी जुड़े होंगे, उन कारणों को आप खुद से दूर करने की कोशिश करिए, तो ये शायद ये चीज़ फिर आपके बीच रिजॉल्व हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। लेकिन फिर भी कोई इशू बना रहता है उस तरह का, तो आप काउंसलर की या डॉक्टर की मदद ले सकते हैं, जिससे कि आपको इस चीज़ को डील करने में, ख़त्म करने में और नॉर्मल अपने रिलेशन को करने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। Thank you very much and take care yourself.